बच्चों, हमने अपने आज की कक्षा में देखा कि सांखी की माध्य की कौन-कौन से प्रकार है? किन-किन श्रेणियों में हम उनकी गढ़ना कर सकते हैं? हमने व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित श्रेणी और अखंडित श्रेणी के कुछ प्रश्न भी हल किये? अब हम अपने आगे की कक्षा में इनी श्रेणियों के अंतरगत माधिका की गढ़ना करेंगे? बच्चों, इस विशह से संबंधित अगर आपको कोई डाउट है, तो आप हमें इस पते पर मेल कर सकते हैं और आपको कुछ असाइन्मेंट कोश्चन दिये जा रहे हैं, जिनके आंसर भी आ किते हैं.